वाला है मार्केट के बारे में और मार्केट के बारे में बात करें तो काफ़ी कुछ बड़ी अपडेट्स निकल के आ रही है जिसका इफेक्ट हमें कल के ट्रेडिंग सेशन में देखने को मिल सकता है। देखो, सबसे पहली चीज़ तो ये कि जिस तरह से मार्केट में मोमेंटम देखने को मिल रहा है, वन बाय वन जो बड़े प्लेयर्स हैं ना वो हमारे मार्केट के ऊपर कैसे भी करके कुछ ना कुछ करने की ट्राई कर रहे हैं। अमेरिका ने एक रिपोर्ट निकाली है जिसमें निफ्टी के ऊपर काफी बहुत ही बड़ी अपडेट उन लोगों ने दी है। ठीक है, वहां के मार्केट हमारे इंडिया के मार्केट के ऊपर रिपोर्ट निकाल रहा है, तो इसका मतलब यह है कि उनका कितना फोकस है हमारे इंडियन मार्केट के ऊपर और स्पेशली निफ्टी के ऊपर। ठीक, ये काफी चीज इंपॉर्टेंट है। तीन बड़े ऐसे मेजर संकेत मिले हैं जो मार्केट की दिशा है ना वो बदलने की ट्राई कर सकते हैं। ठीक है, सबसे पहली जो चीज है, सबसे पहले आप ये समझो कि भैया आरबीआई ने जो भी रेपो रेट जो है वो अनचेंज रखा है, जो कि हमने ऑलरेडी मैंने कल आपको नोटिस दे दिया था, ठीक है, अपडेट कर दिया था, शाम के वीडियो में भी बता दिया था और टेलीग्राम पे भी अपडेट कर दिया था कि हो सकता है ये आपको देखने को मिलेगा, अनचेंज होता हुआ देखने को मिलेगा। ठीक, अनचेंज रखा है। ठीक है, निफ्टी जो है वो एक इंपॉर्टेंट लेवल के आसपास वॉलेटिलिटी क्रिएट कर रहा है। पर यहां एक चीज आप नोटिस करो, जितना भी मार्केट में मार्केट मची थी, ठीक है, चाहे अमेरिका हो, जापान हो, कुछ भी हो, ठीक है, यहां आरबीआई ने पूरा का पूरा जो ग्लोबल दंगल था ना उसको अवॉइड किया, ठीक है, प्रॉपर तरीके से इग्नोर किया। आप देख सकते हो कि जो कुछ भी रेट कट आने वाला था, जो कुछ भी है वो प्रॉपर तरीके से अनचेंज रखा। इसीलिए मैं कहता हूं कि हर बार ना पैनिक मत होना चाहिए, ठीक है, इसीलिए मैं बोलता था कि भैया पैनिक मत हो जाओ। अगर जापान के मार्केट का रेट कट आता है और इस तरह से मार्केट में तबाही मचती है ना, तो भैया सिंपल सी बात है कि आरबीआई उसको देखेगा कि भैया इस तरीके से हम कहीं ना कर बैठे, हमारा मार्केट क्रैश ना हो जाए उनके चक्कर में, ठीक है। तो ये सब चीजें देखते हुए गवर्नर साहब ने अनचेंज रखा है। पर यहां एक और चीज भी बताई है, ठीक है, गवर्नर साहब ने, ठीक है, एक शक्तिकांत दास जी ने एक और स्टेटमेंट दिया है और वो है एफएनओ ट्रेडिंग के ऊपर, ठीक है। Already discussed F&O trade with SEBI, not like all savings are going in F&O। ये बहुत ही बड़ी स्टेटमेंट निकल के आ रही। यहां आप देख सकते हो कि दो एक भाग में बट गया व्यू, ठीक है। एक तरफ यह कहा जा रहा है कि सारी सेविंग जो है वो मार्केट की एफएनओ में चली जा रही है, ठीक है, बैंक अकाउंट की सेविंग है वो एफएनओ में चली जा रही है। और आरबीआई के गवर्नर साहब कहता है कि भैया हमने डिस्कस कर लिया है एफएनओ के बारे में सेबी के साथ, और उसमें सारी की सारी जो सेविंग है ना वो एफएनओ में नहीं जा रही है, ठीक है। SEBI to take action regarding F&O trading volume, उनको कहना यह है कि भैया हमारा इशू है वॉल्यूम के साथ, ठीक है, ऑप्शन ट्रेडर्स के साथ ज्यादा इनका कोई फोकस देखने को नहीं मिला उनका फोकस स्टेटमेंट में। उनका एक ही मोटिव था कि भैया जो वॉल्यूम है ना, वॉल्यूम पर को कैसे भी करके कंट्रोल करो, और दूसरी साइड यहाँ ये बोल के आरबीआई गवर्नर साहब है वो थोड़ा बहुत यहाँ सेफ होते हुए देखने को मिला है, ठीक है, ये चीज ध्यान रखना। अदर साइड ये खबर निकल के आ रही है, ठीक है, एशियन इकोनॉमी के ऊपर। ये यूएस मार्केट का आर्टिकल है। यूएस मार्केट में आर्टिकल में एक चीज सामने आई कि India Nifty 50 is outperforming the S and P 500 so far this year. देखो हमारा जो निफ्टी है ना, ठीक है, हमारा जो निफ्टी है जिस तरह से उछल कूद किया है इस साल में, ठीक है, जिस तरह से डीआईएस ने खरीदारी करी है, जिस तरह का जिस तरीके का रिकॉर्ड ब्रेक डाटा निकल के आता है डीआईएस का, ठीक है, तो उसकी कैसे भी करके इन लोगों ने भी देखा है कि भैया ये क्या चल रहा है। यहाँ इन लोगों ने एक डाटा निकाला है, ठीक है, और वहां अगर आप देखेंगे तो ये जो ब्लैक लाइन है ना वो एस एन पी 500 है, ठीक है, और ये ऊपर है हमारा Nifty 50। अब यहां आपको साफ देखने को मिलेगा कि एस एन पी 500 का आप देखो चार्ट और Nifty 50 का आप चार्ट देखो, ठीक है, उसमें एक चीज आप नोटिस करो कि इस डिप के बाद यहां जो डिप आया ना उसके बाद हमारा निफ्टी एस एन पी 500 से ज्यादा चला है। अब देखो खेल यहां तक नहीं रुकता, आगे क्या है वो देखो, ठीक है। तो उन लोगों ने देखा कि भैया हमारे मार्केट से ज्यादा तो अभी इंडिया का मार्केट जो है वो उछल कूद ज्यादा कर रहा है, ठीक है। हालांकि रिसेशन की बातें क्या चल रही है, कहां चल रही है, अमेरिका में। रेट हाइक कहां हुआ, जापान में, ठीक है। ग्लोबल इफेक्ट हमारे इंडियन मार्केट के ऊपर भी पड़ता है, पर चलता कौन है, इंडिया, ठीक है। तो उनका कहना यह है the micro economic outlook due to expectation for the US Federal Reserve to begin cutting rates along with increasing investment in India are expected to fuel Indian stock. अब देखो ये काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है, कि भैया इनका कहना यह है कि अगर मार्केट में ये कुछ भी रेट कट या कुछ भी सिलसिला शुरू होता है ना, ठीक है, तो एफ I S का ज्यादातर फोकस इंडियन इकोनॉमी के ऊपर रहेगा, ठीक है, इसमें आग लगने वाली है, इस चीज का ध्यान रखना हमारे इंडियन मार्केट के ऊपर, ठीक है। अब यहाँ एक चीज और नोटिस करो, आज के दिन जो भी डिसीजन था वो तो आ चुका, वो हाई इवेंट था, काफी हाई प्रोबेबिलिटी वाला इवेंट था जिसको सबकी नजर थी। अब 12 अगस्त को, मंडे को, और 12 अगस्त को मंडे को ना दो आंकड़े आने वाले हैं, ठीक है, इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन के और इन्फ्लेशन रेट के, ठीक है, ये एक काफी इंपॉर्टेंट रहेंगे, तो इस चीज का ध्यान रखना। आज 8 अगस्त है, ठीक है, तो 2-3 दिन बाद यहाँ ये एक और इवेंट हमारे सामने खड़ा है, पर जो मेजर इवेंट था वो ऑलरेडी अब निकल चुका है, ठीक है। अब जो खेल है, अब सीधा थोड़ा चार्ट पे चलते हैं और मैं आपको कुछ लेवल्स डिस्कस कर लेते हैं। अब देखिए हम आ गए हैं चार्ट पे, और निफ्टी के चार्ट पर सबसे पहली चीज जो है ना वो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट आपके सामने आ रही है। सबसे पहले और काफी महत्वपूर्ण, देखो ये स्ट्रक्चर जो आज बना है ना वो काफी इंपॉर्टेंट बना है, ठीक है। मैंने आपको इस लेवल के आसपास बताया था कि भैया यहाँ से आसपास आपको सेलिंग देखने को मिलेगी, और आज आप देख सकते हो वहां से अच्छी खासी सेलिंग देखने को मिली है, ठीक है। अब क्या करना है, देखो सबसे पहली चीज तो आज के दिन ना सेलर ने एक गेम खेला है। गेम क्या है, देखो यहां से मार्केट को गिराया, फिर उठाया, फिर गिराया, और अब यहां नीचे की साइड ले जा रहा है, ठीक है। अब आपको कुछ गेम समझ आया? देखो यहाँ अगर मैं एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करके आपको समझाऊं तो आपको एक चीज नोटिस करनी चाहिए कि यहाँ बना एक शोल्डर, फिर हेड बना, और यहाँ एक शोल्डर बन रहा है, ठीक है। मतलब कहीं ना कहीं बड़े प्लेयर्स ने एक सेलिंग प्रेशर जो है, ठीक है, वो क्रिएट करवाने की ट्राई करी है मार्केट में, ठीक है। और यहां से फिर नीचे हमें 24,000 के दर्शन करवाने का प्लान शुरू हो रहा है, इस चीज का ध्यान रखना, पहली चीज तो ये, ठीक है। अब दूसरी चीज कि भैया मार्केट की पिछले दो ट्रेडिंग सेशन में, मार्केट में पिछले दो ट्रेडिंग सेशन में अगर आप देखेंगे, जब जब मार्केट इस रेंज के आसपास आता है ना, सेलर हावी हो जाता है। 24,300 के आसपास हर बार मार्केट से सेलिंग आया है, ठीक है। और 24,900 और 24,000 के आसपास, चौबीस हजार, सॉरी तेईस नौ सौ और 24,000, ठीक है, ये दो लेवल है ना, यहाँ बार बार खरीदारी आ जा रही है। अगर आप देखेंगे यहाँ भी एक बार खरीदारी आई, यहाँ भी खरीदारी आई, अब मार्केट ऑलमोस्ट इस रेंज के आसपास जा रहा है। तो देखो सबसे पहली चीज तो ये कि एक बार बुल्स है ना वो निफ्टी को होल्ड करने की ट्राई कर सकते हैं 24,000 से 23,900 के आसपास। अब अगर वो नाकाम रहे, क्यों? क्योंकि 2 से 3 बार यहाँ अच्छी खासी सेलिंग आ चुकी है, ठीक है। अब अगर यहाँ नाकाम होते हैं, ठीक है, बुल्स, तो समझ लो भैया नीचे का डीप आपको खुलता हुआ देखने को मिलेगा, नीचे का विंडो आपको ओपन होता हुआ देखने को मिलेगा, ठीक है। ये देखो पैनिक करने की कोई बात नहीं है, पर स्ट्रक्चर आपको समझना पड़ेगा। जिन लोगों को डाउट है ना मेरे लेवल्स पर, एक बार ना टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करके देख लो, ठीक है। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ना टेलीग्राम का लिंक दिया है, एक बार ज्वाइन करके देख लो, आपको पता चल जाएगा, ठीक है ना। इतना तो है भैया, इतना तो हमें भी अपने नॉलेज के ऊपर वो है, ठीक है।
अब देखो कुछ मैं आपको स्ट्रक्चर समझा देता हूँ कल के लिए, ठीक है। कल के लिए आपको एक सबसे पहली चीज तो ये कि देखो कल ना हमें दो लेवल पर फोकस करना है, 23,950 से लेके 24,000 का लेवल। यहाँ मार्केट में बुल्स है ना वो जितना हो सके उतना मार्केट को उठाने की ट्राई करेंगे। पहली चीज 23,950 के नीचे मार्केट अगर 23,950 के नीचे जाएगा ना, ठीक है, तो वहां से सेलिंग है ना वो माउंट होना शुरू हो जाएगी, ठीक है। तो एक बार हम बहती गंगा में हाथ धोने की ट्राई करेंगे भैया, ठीक है। इसके नीचे मार्केट में सेलिंग स्टार्ट हो सकती है, सीधा आपको 23,800 का लेवल देखने को मिल सकता है। 150 पॉइंट बोल रहा हूँ, ठीक है। निफ्टी में इजीली आपको नीचे की साइड ये लेवल देखने को मिल सकता है। असली पैनिक मोमेंटम 23,900 के नीचे आएगा, ये भी लिख लो, ठीक है। इसके नीचे सेलिंग प्रेशर आ सकता है और ज्यादा, ठीक है। पर 24,000 के आसपास और 23,950 के आसपास एक बार हम देखेंगे बुल्स क्या ट्राई कर रहा है। अगर पॉजिटिव स्ट्रक्चर बना रहा है ना तो मैं आपको अपडेट कर दूंगा टेलीग्राम पे कि भैया पॉजिटिव स्ट्रक्चर बन रहा है, यहां से मार्केट ऊपर की साइड के टारगेट खोल रहा है, ठीक है। इस चीज का ध्यान रखना। अब यहां सबसे पहले आपने समझ लिया कि भैया देखो ये स्ट्रक्चर जो बन रहा है, यहाँ इस टाइप का सेलिंग प्रेशर आया है, यहाँ जितना भी बायर बैठा था, ठीक है, वो बायर अभी ट्रैप है, ठीक है। यहाँ जितने भी बायर आए ना, ठीक है, वो यहाँ इनके एसएल थे, एसएल के नीचे मार्केट है, ठीक है, क्लोजिंग इसके नीचे हो रही है, मतलब ये जो बायर है वो ट्रैप है, तो ठीक है ऑलरेडी। तो अपर साइड के लिए अब सिंपल सी चीज है, 24,200 का लेवल, 24,200 के लेवल को सस्टेन करना मोस्ट इंपोर्टेंट है निफ्टी के लिए। अगर निफ्टी इसके ऊपर सस्टेन करेगा तभी यहाँ से बुल्स एक्टिविटी होती हुई देखने को मिलेगी। नीचे की साइड का लेवल 24,000 और 23,950 है, इसके नीचे मार्केट आएगा तो भैया जो बुल, बुल्स है ना वो ट्रैप होंगे और बियर्स है वो एग्रेसिवली सेलिंग प्रेशर करते हुए आपको देखने को मिल सकते हैं। अब देखो हम आ गए हैं बैंक निफ्टी के चार्ट पे। बैंक निफ्टी के चार्ट पे सबसे पहले आप ये देखो, मैंने आपको कल ये स्ट्रक्चर समझाया था कि यहाँ एक रेजिस्टेंस निकल के आ रहा है, ठीक है, यहाँ से मार्केट को रिवर्स करवाने की ट्राई करेंगे 50,450 के आसपास, ठीक है, 50,450 से 50,500 के आसपास सेलिंग प्रेशर होने की ट्राई करी जाएगी। और आप देख सकते हो एग्जैक्टली पिन पॉइंट लेवल, जैसे ही मार्केट वहां आया एग्जैक्टली वहां से हमें यहां तक का मोमेंटम देखने को मिला। मैंने यहां तक का टारगेट दिया था 50,000 के आसपास का। अभी आप लाइव देख सकते हो मार्केट कहाँ खड़ा है, ठीक है। तो ये चीजें होती है, ठीक है ना। शांति से समझोगे तो कुछ सीखोगे, वरना भाग दौड़ में पूरी दुनिया दौड़ रही है, ठीक है ना। जहां शांति है वही कुछ है, इतना समझ लो। काफी बड़ी चीज बोल दी है मैंने। देखो अब क्या करना है, तो देखो मार्केट में कल के ट्रेडिंग सेशन में ना यहाँ राउंडिंग बॉटम बन रहा था, ठीक है। आज के दिन भी मार्केट को उठाया गया है, ठीक है। यहाँ से कप एंड हैंडल का ब्रेकआउट हुआ, मैंने आपको बताया था पचास दो सौ पचास के ऊपर मोमेंटम आएगा, यहाँ तक मोमेंटम भी आया, फिर यहाँ से आया सेलिंग, अब सेलिंग आया, फिर से यहाँ होल्ड किया, अब नीचे आ रहा है, ठीक है। तो पहली चीज तो ये समझ लो भैया कि बैंक निफ्टी में अब कैसे भी करके देखो यहाँ काफी टाइम रेंज बना के होल्ड किया है मार्केट इस रेंज को, ठीक है। ये 250 पॉइंट की जो बैंक निफ्टी में रेंज है ना, ये काफी इंपॉर्टेंट बनेगी। पचास हजार तीन सौ के ऊपर मैंने टेलीग्राम पे भी अपडेट किया है कि सारा खेल इसका है, ठीक है। पचास हजार तीन सौ के ऊपर निकलता है ना तो यहाँ से पचास हजार पाँच सौ के दर्शन हमें आते हुए देखने को मिल सकते हैं। एक चीज ध्यान रखना, अभी मार्केट पचास एक सौ के आसपास खड़ा है, ऑलमोस्ट क्लोजिंग टाइम है, ठीक है। नीचे एक पचास हजार का सपोर्ट है, ठीक है, पचास हजार का एक सपोर्ट है, मतलब सौ पॉइंट के दायरे में एक सपोर्ट खड़ा है। पचास हजार के नीचे मार्केट जाता है तो वहां से सेलिंग प्रेशर माउंट होगा। पैनिक लेवल में आपको बता देता हूँ 49,780 का लेवल, ठीक है, 49,780 का जो लेवल है ना, यहां से एक पैनिक सेलिंग आ सकता है। इस चीज का ध्यान रखना, मार्केट अगर इसके नीचे सस्टेन करेगा ना तो फिर एक अगली विंडो डाउन साइड की ओपन होगी, ठीक है। तब तक जब तक देखो पचास हजार का लेवल इंटैक्ट है ना, तब तक आपको मतलब दोनों साइड के ट्रेड्स होते हुए देखने को मिलेगी। इसके नीचे वन साइडेड मोमेंटम आता हुआ देखने को मिलेगा, ठीक है। तो मैंने आपको ओवरऑल स्ट्रक्चर समझा दिया, ठीक है। शाम को देखो, शाम की वीडियो मिस मत करना, वहां मैं मेरे प्रॉपर पर्सनल लेवल्स में आपके साथ जो निकलता हूँ वो शेयर करता हूँ, ठीक है। तो उसके लिए आपको ना वीडियो को लाइक जरूर कर देना है, कमेंट कर देना है, टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना है, और पहली बार आया हो ना तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। शाम को मैं प्रॉपर तरीके से मेरे लेवल्स जो है वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा पॉइंट टू पॉइंट, ठीक है, कि भैया यहाँ से अपसाइड यहाँ से डाउन साइड, तो उसको मिस मत करना, ठीक है। मिलते हैं शाम के वीडियो में। जय हिंद।